नमस्कार दोस्तों, हेल्प वीडियो हिंदी में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी तक आपने हमारे हेल्प वीडियो हिंदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और पास बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। दोस्तों आज हम बात करेंगे खेतों की तारबंदी के बारे में। तो दोस्तों फिलहाल खेतों की तारबंदी के आवेदन चल रहे हैं। यदि आप अपने खेत की तारबंदी करना चाहते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो इसका आवेदन भी आप किस प्रकार करना है आपको वो भी मैं आपको तरीका बताऊंगा और आपको बिल्कुल फ्री में आज अपने खेतों की तारबंदी का आवेदन करना है उसका भी मैं आज आपको बताऊंगा किस प्रकार आप फ्री में खेतों की तारबंदी के लिए आवेदन कर सकते हैं, जिसमें आपको एक रुपये का भी खर्चा नहीं आएगा। यदि आपका फॉर्म स्वीकार हो गया है तो आपको चालीस से पचास हजार रुपये खेतों की तारबंदी के लिए सरकार द्वारा फ्री में दिए जाएंगे। तो खेतों की तारबंदी के लिए हम आ चुके हैं Raj Kisan dot Rajasthan G O V dot in की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको खेतों की तारबंदी के बारे में उद्देश्य बताए गए हैं कि ये योजना किस के लिए चलाई जाती है। इस योजना का मेन उद्देश्य यही रहता है कि आवारा पशु होते हैं या नील गाय होते हैं, जिसे हम अपनी देसी भाषा में रोजड़ा कहते हैं, तो उनसे जो खेतों में फसलें होती हैं उनके नुकसान को बचाने के लिए सरकार द्वारा खेतों की तारबंदी के लिए अनुदान दिया जाता है। अब यहाँ पर बात की जाए कि आपको खेतों की तारबंदी पर क्या अनुदान मिलेगा, तो कृषकों को चार हज़ार रनिंग मीटर तक तारबंदी स्थापित करने पर लघु एवं सीमांत कृषकों को लागत का साठ प्रतिशत, यदि आप लघु कृषक हैं या सीमांत कृषक हैं तो आपको साठ प्रतिशत यानी कि आपने एक लाख रुपए की तारबंदी की है तो उसका साठ प्रतिशत यानी कि साठ हजार रुपये तक आपको तारबंदी का सरकार द्वारा अनुदान दिया जाएगा। और इसमें भी यदि आप अधिकतम अड़तालीस हजार रुपये तक का लाभ उठा सकते हैं, यानी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा यदि आपका कितना भी खर्चा आया है तो सरकार आपको अड़तालीस हजार रुपये से ज़्यादा नहीं देगी और यदि इससे कम है तो उसके पचास प्रतिशत हिसाब से दिया जाएगा। और ये जो भी सामान्य कृषक हैं उनको पचास प्रतिशत लाभ दिया जाएगा, यानी कि उन्हें अधिकतम चालीस हजार रुपये दिए जाएंगे। अब यदि आपकी ज़मीन एक साथ में नहीं है, यदि आप सामूहिक आवेदन करते हैं तो दस से अधिक कृषकों के समूह पर न्यूनतम पाँच हेक्टेयर में तारबंदी किए जाने पर लागत का सत्तर प्रतिशत या अधिकतम राशि छप्पन हजार रुपये से कम होए होनी चाहिए, वो आपको दी जाएगी। तो अब पात्रता क्या होनी चाहिए कि आप इस योजना में लाभ उठाएं, तो इसके लिए सभी योजना के सभी श्रेणियों के कृषकों को इस योजना का लाभ दिया जाता है। व्यक्तिगत एवं कृषक समूह में आवेदनकर्ता के पास न्यूनतम डेढ़ हेक्टेयर भूमि एक स्थान पर होना आवश्यक है। अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में जोत के आकार कम होने के कारण न्यूनतम जीरो पॉइंट पाँच हेक्टेयर भूमि एक ही स्थान पर होना आवश्यक है, यानी कि एक पॉइंट पाँच हेक्टेयर यानी कि तीन बीघा लगभग जमीन होना आवश्यक है। सामूहिक आवेदन दस या उससे अधिक कृषकों को न्यूनतम पाँच हेक्टेयर जमीन भूमि अथवा समूह की भूमि की सीमाएं निर्धारित परिफेरी में होना आवश्यक है। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि आप यदि समूह में आवेदन करते हैं कि आपकी सभी की सीमाएं एक के साथ में लगनी होनी चाहिए। यही नहीं होना चाहिए कि एक की सीमा यहाँ पे है, एक की सीमा एक किलोमीटर बाद में है, तो सभी की सीमाएं आपस में लगनी चाहिए। तो आवेदन की प्रक्रिया के लिए आपको दस्तावेज में आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, जमीन की जो जमाबंदी है वह छः माह से पुरानी नहीं होनी चाहिए और Bank खाते का विवरण आपके जन आधार से निकल जाएगा। तो इसके लिए आप यहाँ से ऑनलाइन आवेदन करने के लिए यहाँ से आवेदन कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो जन आधार को भरना है और जन आधार में जो भी ओ टी पी आती है वो ओ टी पी यहाँ पे डालकर अपनी ज़मीन की नकल वगैरह, ज़मीन का विवरण देकर यहाँ से भर सकते हैं। दूसरा आपको तरीका बताऊं कि अपनी जो भी पंचायत समिति है वहाँ पर प्रशासन गांव के संग कैंप लगे हुए हैं, महंगाई राहत कैंप लगे हुए हैं, तो उनके साथ में कृषि विभाग का एक अधिकारी आता है, तो उससे आप डायरेक्ट ऑनलाइन कागज वहाँ पर उसको देकर आप ऑनलाइन फॉर्म भरवा सकते हैं। तो उसको लिए आपको अपना आधार कार्ड, जन आधार कार्ड और आपकी जो ज़मीन की नकल है वो वहाँ पर कैंप में साथ में लेके जाना है और वहाँ पर आपको ये सभी दे देने हैं। तो आपका आवेदन वहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन कर दिया जाएगा, आपको किसी प्रकार का खर्चा देने की ज़रूरत नहीं है। यदि फिर भी किसी कारणवश आप नहीं उन्हें दे सकते हैं तो ई मित्र पर जाकर पचास रुपये का नाममात्र शुल्क देकर भी आप इसका आवेदन करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।